नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है bharat Jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। और आज का ये जो वीडियो है इसके अंदर एक इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं आप सब लोगों के साथ में। आपने कई बार सिटी सर्विलेंस प्रोजेक्ट या फिर कोई बड़ी बड़ी साइट पर जब भी कैमराज लगते हैं तो उसके पास में आपने एक ब्लैक कलर का डिस्प्ले देखा होगा। जी हां, ये जो डिस्प्ले है आज के इस वीडियो में इसी डिस्प्ले के बारे में बात होने वाली है। इस डिस्प्ले को बोला जाता है I R illuminators. अब ये जो I R illuminator हैं वो आप जो लोग काफी पुराने हैं उनको बहुत ही क्लियर होगा कि I R मतलब infrared लाइट्स, मतलब कि यहां पर एक्स्ट्रा infrared लाइट्स। आपके पास में जो कैमराज होते हैं, अगर आपने वहां पर night vision कैमराज लगाए हैं कहीं पर भी, तो वहां पर ऑलरेडी उसके अंदर तो एलईडीज होती हैं, उसके अंदर ऑलरेडी infrared लाइट्स होती है। लेकिन जब लोकेशन आपके पास में काफी बड़ी होती है, मतलब एक बड़ी लोकेशन को रात के टाइम पर आपको कवर करना हो, तो वहां पर ये जो एलईडीज हैं वो कम पड़ जाती है, हमें ऑब्जेक्ट अच्छे से दिखाई नहीं देता है। इसी के लिए ये जो I R illuminators होते हैं वो आते हैं। अगर आपके पास में एक साइट है, काफी बड़ी है, काफी बड़ा गार्डन है या फिर एक रोड है लंबा सा और उसको आप कवर करना चाहते हैं, रात के टाइम पर बहुत डार्कनेस है, तो वहां पर यूज में आती हैं ये I R illuminators. ये जो I R illuminators हैं वो काफी सारे अलग अलग टाइप में आते हैं, अलग अलग रेंज के आते हैं, अलग अलग एलईडीज होती है इसके अंदर। बहुत ज्यादा कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक I R illuminator है। इसको पावर दे देना होता है, बारह वोल्ट डी सी वाला पावर इसके अंदर दे दिया, कैमरे के पास में आपने इसको लगा दिया, that's it. इसके अंदर ही एक सेंसर भी है, लाइट जैसे ही डाउन होगी ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा और आपका जहां पर I R काम नहीं कर पा रहा है अच्छे से आपके कैमरे का, वहां पर भी ये अच्छे से आपको दिखा देगा। किस तरह से दिखता है, कैसे लगता है, आज के इस पूरे वीडियो के अंदर मैं आपको ऊपर लगा के बताऊंगा भी सही। हाँ, इतना जरूर है कि बहुत ज्यादा वेरिएशन आप नहीं देख पाओगे क्योंकि मेरे पास में जो लोकेशन है वो थोड़ी छोटी है, फिर भी आपको समझाने का प्रयास मैं यहां पर जरूर करूंगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ये I R illuminator दिखता कैसा है।
सो, ये है बॉक्स, कुछ cctv infrared लाइट्स के नाम से आता है, इसको बोलते हैं I R illuminator. इसमें बहुत अलग अलग टाइप की क्वालिटीज़ होती है। अभी फ़िलहाल मेरे पास में ये क्वालिटी है और ये प्रोटेक्शन रेटिंग है I P sixty six, तो इसको आप आउटडोर में भी लगा सकते हैं। बस इतना ही है इस बॉक्स के अंदर। खोल के देखते हैं, बहुत ही नॉर्मल पैकिंग के अंदर हमें यहाँ पे मिलता है। ये सीधा बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं आता है। और ये है वो I R illuminator, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कंप्लीट मेटल हाउसिंग है, यहाँ पर कुछ भी पी वी सी नहीं है। यहाँ पर आपको सिक्स बड़ी साइज की infrared लाइट्स देखने के लिए मिलती हैं और ये है इसकी I R lights. इसके अलावा यहाँ पर आपको मिलता है एक माउंटिंग करने के लिए ब्रैकेट और उसके साथ में ये है केबल जिसके अंदर सीधा आप ट्वेल्व वोल्ट डी सी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। बस इतना ही है। तो चलिए इसको जाते हैं हम टेरेस पे और इसको लगाते हैं। सो, दोस्तों अभी हैं हम लोग यहाँ पर टेरेस पर और यहाँ पर मैंने हिकविजन का एक कैमरा लगा दिया है। I P camera है, I R वाला है और ये I R आप यहाँ पर देख पा रहे हो। उसके साथ साथ में मैंने I R illuminator जो है वो अभी आपको रात को नहीं दिखाई दे रहा होगा, लेकिन वो मैंने लगाया है यहाँ पर। फिर भी मैं आपको चलिए दिखा देता हूँ। सो, ये देखिए, ये है हमारा I R illuminator. इसको फ्लैश लाइट से मैंने ऑन किया और ये है हमारे पास में हिकविजन का नॉर्मल कैमरा। I R illuminator को सिर्फ हमने यहाँ से पावर ही देना है, यहाँ पर डी सी है, ठीक है, और डी सी हम लोग ये वाली डी सी यहाँ पर हम लोग बाद में दे देते हैं। लेकिन फ़िलहाल आप जो फुटेज देख पा रहे हैं, जैसे कि जैसे कि अभी हम लोग यहाँ पर दो जने खड़े हैं और हमारी जो फुटेज है वो कुछ आप इस तरह से देख पा रहे होंगे। वैसे काफ़ी अच्छी फुटेजेस हैं, लेकिन फिर भी अगर मैं आपको बताऊं इस I R के बारे में तो आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करिएगा कि आपको यहाँ पर ग्रेन्स जो होती हैं वो आपको दिखाई देगी। थोड़ी सी पिक्चर डल है और ग्रेन्स है, आप ध्यान से देखिएगा तो आपको पता चलेगा। मैं जैसे जैसे पीछे जा रहा हूँ और जो हमारे पीछे वाली जो वॉल है, ये वाली जो वॉल है और ये वॉल भी है, उस पर भी आपको थोड़ा सा डाउन यहाँ पर नज़र आएगा। अब ये I R illuminator करता क्या है? I R illuminator actually क्या करेगा, हमें एक्स्ट्रा यहाँ पर पावर देगा, यानी कि I R extra कर देगा। और ये करीबन हम सौ फीट डेढ़ सौ फीट के आसपास अलग अलग साइज़ के अलग अलग मॉडल्स आते हैं इसके अंदर, वो आप अलग अलग ले सकते हो आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। सो अभी मैं आपको I R illuminator की फुटेज दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर इसको कनेक्ट करता हूँ। सो अभी हमने यहाँ पर I R illuminator on कर दिया है और आप ये देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ये छः बड़ी बड़ी I R यहाँ पर आपको दिख रही हैं, प्लस यहाँ पर कैमरे की भी I R चालू है। तो यहाँ पर ओवरऑल दो I R आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। और अब आप यहाँ पे जो फुटेज है आप देख सकते हैं कि किस तरह की फुटेजेस यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलती है। अब यहाँ पर आपको बहुत ही बारीक सा ही आपको पता चलेगा, थोड़ी बारीकी दिखाई देगी क्योंकि ये एरिया छोटा है जहाँ पर हमने इसको इंस्टॉल किया है। और यहाँ पर आपने जो वॉल थी, वॉल के अंदर आपको डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा कि जो ग्रेन्स थे वो ग्रेन्स यहाँ पर फिनिश हो गए हैं। जो पिक्चर की क्वालिटी है वो थोड़ी ब्राइट है, मतलब अच्छी आ रही है। और जो पीछे वाली जो वॉल है उसका भी कलर आपका चेंज हो गया है। तो ओवरऑल यहाँ पर I R की जो क्वालिटी है वो इन्हेंस कर देता है, बढ़ा देता है। सो यही काम होता है I R illuminator का। और most ofly smart city projects के अंदर आपने ज़्यादातर I R illuminator देखे होंगे।
सो, दोस्तों कैसा लगा आज का ये इंफॉर्मेटिव वीडियो, और मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए कि आप में से कितने लोगों ने अभी तक ये I R illuminator use किए हैं और किस किस तरह के यूज किए हैं, ताकि हमें पता चले कि आप काफी अच्छे से जानते हो इन सब चीजों के बारे में, और मुझे भी पता चले कि और कितने I R illuminator market के अंदर अवेलेबल हैं। सो, मुझे लगता है आज का ये जो इंफॉर्मेटिव वीडियो है वो आप लोगों को काफी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आ गया हो तो एज यूजुअल वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को करिए सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर कुछ नई टाइप की टेक्नोलॉजी, नए गैजेट्स और नई बातों को लेकर। तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।